हेलो क्लास 10th के स्टूडेंट्स कैसे हैं आप लोग तो आज कर जो यह विडियो होने वाला है पूरा डिफरेंट होने वाला है क्योंकि आज हम आपको पढ़ाने वाले नहीं है क्योंकि पता है ना कि CBSE board का term first का exam आने वाला है term one का exam आने वाला सर पे है तो किस तरह से तयारी करे term one का कि हमको 95% marks आ जाए किसी भी subject में वो मैं science का ही बात नहीं कर रहा हूं मैं social science, English, mathematics सब का बात कर रहा हूं किस तरह से हम तयारी करें अभी से जो term one में हमारा marks बहुत अच्छा है यानि 95% के करीब आ जाए क्या करें हम जो ऐसा हो तो आप बिल्कुल tension आ ले आपके लिए tension लेने वाला आपके सामने खरा है तो मैं आज आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप तयारी करें आपना board के लिए और वो भी term one के लिए क्योंकि यह question जो है वो board ही भेजेगी आपके school पे तो board ही भेजेगी तो अच्छा question ही आएगा वह इसे objective questions ही है क्योंकि 100% objectives आने वाले हैं तो उसी के उपर आपको तयारी करना है बहुत अच्छा पकड़ बनाना है objectives पे ठीक है तो आज का वीडियो उसी के उपर होने वाला है तो देखिए पहला बात क्या करना है आपको यहीं करना है यहीं चारों step यानी one two three four यह चार steps को आप अगर कर सकता है बच्छो तो क्या है पहला complete study event में cbsc term one में ही नहीं कह रहा cbsc का जो term two का exam होता है उसमें भी आप 95% लाओगे यह मेरा promise है आप से पकाल लाओगे आप लोग बस यह चारों चीज़ को follow करते जाओ और definitely और यह चारों चीज़ आप कर सकते हो आपके hit में है यह ठीक ह तो देखो पहला क्या है complete study all chapters which are coming in cbsc term one examination यानि जितना chapters आ रहा है cbsc term one के exam में उतना chapters आप पूरे अच्छे डंग से पढ़ लो study कलो अच्छे से ठीक है पहला काम तो आपको यही करना है अब यह नहीं कि अब यह पढ़े ही नहीं और question solve कर रहे हैं समझ में यह नहीं ठीक है तो पहले करना क्या है कि आपको जो chapters आ रहे हैं हमारे board में यानि term one cbsc term one के exam में जो भी हमारा chapters आ रहा है वो सारे chapters को आप पढ़ लो ठीक है अच्छे डंग से दूसरा क्या है अब जो जो chapter आप कर लियो यानि revise one chapter daily which you studied कहने का मेरा मतलब है daily एक chapter आपको revise करना है जो chapter आपने पढ़ लिया है यानि जैसे एक में बात करूँ जैसे chemical reaction and equation chapter में ने पढ़ा दिया है ठीक है तो उस chapter का आप revision करो daily जैसे आपका acid basin salt हो गया है खतम जैसे light chapter खतम हो गया तो जो जो chapter आपका खतम हो गया है वो chapter आप revise करते चलो आगे जो आप पढ़ रहे हो लेकिन daily जो है एक एक chapter का आप revision करते चलो ऐसा क्या होगा कि आगे जो पढ़ोगे वो तो आपका सही ही रहेगा लेकिन पीछे जो है न वो भूलोगे नहीं वो सेंपल पेपर कोई भी में नाम करो सकते हैं सब का आता है अरियंत में भी साइंस, इंग्लिस, मैथनेटिक्स, हिंदी, सब का आता है, तो वहां से आप पर्चेज कर सकते हो, हमारा, अब यह नहीं का जी जाएंगे, हम यह प्रोड़क्ट का सेल कर रहें, बिल्कुल नहीं, क्योंकि वह बहुत अच्छा कंटेंट रखते हैं, इसी के ल क्या रहा है, कि पर्चेज यानि ऑप सैंपल पेपर, एंड प्रैक्टिस एटलिस्ट हंड्रेड अब्जेक्टिव क्वेश्चन्स इन इच चैप्टर, पर्तिक चैप्टर का, हंडेड एमसी क्यू क्वेश्चन्स आपको करने है, यानि जैसे मैं बात करूं, लाइट चैप तो उसमें से आपको क्या करना है अब्जेक्टिव क् ал करने, चैप्टर सुंदा क्रणा है, चैप्टर पर देड उड्जेक्टिम में घुमा कुछन्स पर अबोड तो ंसमें रहता है, छुकि मैं इसका अब्जेक्टिव का सिरीज या ला रहा हूँ आपके लिए टेंसमा ले अब्जेक्टिब्स हर एक चैप्टर का में लगबग बहुत सारा अब्जेक्टिब्स आपके सामने ला रहा हूँ एक अब्जेक्टिब्स का सीरीज ही ला रहा हूँ उसमें अच्छे-च्छे किस-किस तरह से सीडियसी कॉस्टन करती है वो सारा में discuss करूंगा वहां पर वह तो बाद की बात है लेकिन जो आप एक chapter है एक chapter से कम से कम तो hundred objectives करो आप आप कहोगे कि hundred objective मिलेगा कहां तो वो उस sample paper में ही मिलेगा आपको sample paper updated मिलेगा तो उसमें आप objective टैप questions रहेंगे तो hundred पर एक chapter से hundred objective questions कर लो और वो भी assertion reason बला ठीक है assertion reason बला कर लो और जो extras रहते हैं objective वो दोनों कर लो यह दोनों कर लोगे तो आप objective parts तो बहुत अच्छे से clear हो जागा क्योंकि term one में तो पूरी तरह से जो है objective ही आ रहा है hundred percent objectives आ रहा है तो objective questions को आप बहुत अच्छे से यानि पर एक chapter में कम से कम hundred objectives कर लो assertion reason बला और assertion reason क्या होता है तो वह भी मैं objective का series ला रहा हूं तो अच्छे से discussion करूंगा कि objective की assertion reason बला जो हमारा questions होता है objective वो बनेगा कैसे ठीक है वो थोड़ा logical होता है तो यह बात समझे तिसरा सेंपल पर खड़िदना है और परते एक chapter से hundred objective करना है हमको ठीक है और last क्या है यह तीनों पराव से आप गुजड़ जाओगे पहला पराव यह दूसरा पराव यह तीसरा पराव और यह चाओथा पराव लास्ट क्या है जो क्या कहें यह चाओथा पराव क्या है कि solve set of the sample paper honestly ठीक है कहानी का मतलब वो जो आप sample paper खड़ दोगे xyz का तो वो sample paper से आपको set बनाने है आपको क्या करना है sample paper का set solve करना है ठीक है तो हर एक sample paper में लगबग 10 से ज़्यादा set होते हैं ठीक है वो सारे sets को आपको solve करना है एक एक कड़के solve करना है और honestly करना है ऐसा नहीं कि वो बना रहे हैं और उसको देखकर पीछे से उसका answer लिख दिये तो वो फिर honestly नहीं करोगे ता आप honestly कैसे आप questions को कर पाओगे examination में इसी के लिए set करना है और honestly करना है और कितना set कर जाना है आपको लेट बॉक दस सेट कर जाना है अगर दस सेट कर लिए तब तो आपका जिंगा लाला जिंगा लाला हो जाएगा यानि आपका तो मज़ा आ जाएगा फिर आपको tension किस बात की है तो आपका 95% रखा है यह चारों चीज आप कर लेते हो तो आपका 95% किसी भी सब्जेक्ट में साइन्स में सस्टी में मैथमेटिक्स में कोई नहीं काट सकता ठीक है तो यह चारों चीज आपको करना है तब आप बहुत असानी से किसी भी सब्जेक्ट में 95% कर सकते हो ठीक है बच्चों तो यह बात आई तिंग आपको समझ में आया ठीक है स्टुडेंट्स माइ ओल ब् मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में आप बहुत अच्छा स्कोर करोगे मुझे पता है तर व्God exam में और टर्म टूइग्जाम में इवन जिंद्धगी के हर एक एक्जाम में आप बहुत अच्छे करोगे ठीक है तो हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में परहाई करते रहें आल दे वरी बेस्ट